कादम्बरी के पठन पाठन में हम आगे बढ़ते हैं और मंगलाचरण के दो श्लोक हमने कर लिए। अब हम तीसरे श्लोक को, मंगलाचरण वाले श्लोक को हम देखते हैं। तीसरे श्लोक में, पूर्व श्लोक में जैसा कि आप लोगों ने देखा, कॉल आने के कारण बीच में वैसे डिस्टर्ब हो गया था कि उसमें उन्होंने भगवान शंकर की उपासना की और भगवान शंकर को नमस्कार कितने अच्छे प्रकार से कर रहे हैं कि जो बाणासुर नामक राक्षस के मतलब मन, मस्तक के स्पर्श जिनके चरणों को होता था। दशा रावण के मस्तक से, यानी रावण का मस्तक जिन चरणों को स्पर्श करता था, सूर हो या असुर हो, देवी हो या देवता हो, समस्त लोगों के जो राजा हैं, जो इनके शासक हैं, जो इनके अधीश हैं, महाधीश हैं, वो अपने मस्तक पे, यानी कहते हैं ना कि मस्तक पे बैठा करके रखना, अपने मूर्धन्य स्थान जिसे देते थे, ऐसे महाकाल, ऐसे शिव, जो कि इस संसार के भवसागर का छेदन करने वाले हैं, आपको पार लगाने वाले हैं, तीनों दुखों से निवृत्ति दिलाने वाले हैं, ऐसे भगवान शंकर के चरणों की धूली जो है वो बड़े ही उत्कर्ष के साथ रहती है। कवि लोग भी क्या से क्या कह देते हैं। अब अगले में देखिए, उत्कर्ष के साथ रहते हैं। अब उसके पश्चात किसकी वर्णना कर रहे हैं, तो अगले में कह रहे हैं जयंत्युपेंद्र सचकार दूरतः बिभत्सया यह क्षण लब्ध लक्षया दृशैव कोपारुण कोपारुणया रिपोरुरः स्वयं भयाद भिन्नमिवास्रपाटलम। क्या करें? जयति उपेंद्रः सह चकारः दूरतः बिभित्सया यह क्षणलब्ध लक्षया दृशैव कोपकरुणया रिपो उरः, रिपोरुरः यानी रिपोः उरः स्वयं भयाद भिन्नमिव अस्रपाटलम। क्या कह रहे हैं देखिए कि यहाँ पे सबसे पहले क्या कह रहे हैं कि जयंती, जयंती उपेंद्र, उपेंद्र कौन है उपेंद्र? तो उपेंद्र कह रहे हैं उपेंद्र, उपेंद्र यानी कि विष्णु को कहा जाता है उपेंद्र। कौन है विष्णु? तो सह उपेंद्र। कौन सह? तो सह का मतलब है श्रुति स्मृति पुराण प्रसिद्ध उपेंद्र। श्रुतियों में, स्मृतियों में, पुराणों में जिस उपेंद्र यानी इंद्र के भी जो उपेंद्र हैं, इंद्र के भी जो देवता हैं, जिस विष्णु के स्वरूप की पूजा की जाती है, ऐसे विष्णु की जयंती, जय हो, उत्कर्ष हो, उत्कर्ष पूर्वक रहते हैं। क्यों रहते हैं? तो कहा जा रहा है कि आगे कहते हैं कि यह उपेंद्र विभित्सया विभित्सया यानी विभत्स यानी जो विदारण इच्छया, विदीर्ण करने की इच्छा से। अब देखिएगा विष्णु के किस स्वरूप की बात की गई है, पहचानिएगा। विभित्सया यानी विदारण करने की इच्छा से, चीरने की इच्छा से, फाड़ने की, विदीर्ण करने की इच्छा से। फिर क्या कह रहे हैं, यह जो क्षणलब्ध लक्ष्यया, क्षणलब्ध लक्ष्यया यानी कि क्या कहा जा रहा है कि अल्पकाल प्राप्त लक्ष्यया, कि जो अल्पकाल में ही, थोड़े ही समय में अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं। कैसा लक्ष्य, और वो भी कैसे, तो दूरतः, दूर से ही, दूर से विभत्सया, विभत्सया दूरतः क्षण लब्ध है, दूर से ही बहुत अल्प समय में ही जो अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं। कोप करुणया, कोप करुणया, कोप करुणया नहीं, कोपारुणया यानी कोपरुणया, क्रोध के कारण अरुणया, लाल नेत्रों से, कोप के कारण लाल नेत्र वाले, क्रोध से चक्षु नेत्र जिसके लाल हो गए हैं ऐसे नेत्र से, रिपो उरह, रिपु के यानी शत्रु के, उरह यानी वक्षस्थल को, हृदय प्रदेश को क्या करें, भया, स्वयं भयात, स्वयं अपने आप ही, भयात भय से, भय से क्या है भयात, भिन्न इव पाटलम, भिन्न अक्षर को स्वयं के भय से ही भिन्न बना डाला, रुधिर युक्त बना डाला, अस्त्र पाटलम, रुधिर वर्ण चकारा, रुधिर वर्ण वाले यानी रक्त वर्ण वाले कर दिया। मतलब क्या है, भगवान विष्णु का जो अवतार नृसिंह अवतार था, इसकी बात की गई है। तभी कहा गया सह यानी श्रुति स्मृति पुराण प्रसिद्ध, श्रुति स्मृति और पुराणों में जो प्रसिद्ध हैं ऐसे उपेंद्र जयंती, विष्णु का उत्कर्ष हो, विष्णु की जय हो। कैसे विष्णु, किस रूप की बात की गई है, किस स्वरूप की बात की गई है, तो कह रहे हैं विभत्सया विदीर्ण इच्छया, विदीर्ण करने की इच्छा वाले, दूरतः दूर से ही, लक्षण लब्ध लक्ष्यया, अल्पकाल एव प्राप्त लक्ष्य, अल्पकाल में ही, थोड़े ही समय में जिसने अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लिया। हिरण्यक कशपु जो रिपु उर, ऐसे रिपु यानी शत्रु के उर यानी हृदय प्रदेश को क्रोध अरुणया, क्रोध के कारण अरुण हुए, अरुण यानी कि रक्त वर्ण वाले नेत्र से ही क्या कह रहे हैं फिर आगे? स्वयं भयाद, भय से भिन्नमेव अश्रपाटलम, कि जो रुधिर लाल बना मतलब जब कल्पना कीजिए नृसिंह अवतार में भगवान विष्णु ने हिरण्यकश्यपु को जब अपने जंघा पे रख करके अपने नख से विदीर्ण करने की कोशिश की तो आधी मृत्यु तो विष्णु के उस क्रोधी नेत्र को ही, उस नृसिंह के रक्त युक्त नेत्र को देख करके ही हो गया होगा। तो इतने क्रोधी ऐसे जो विष्णु थे, उनका उत्कर्ष हो। अब अगले श्लोक को हम देखते हैं, ये भी मंगलाचरणात्मक ही है। कहा जा रहा है, नमामि भक्त नमामि भक्त सो, नमामि भक्त सोश्चरणाम्बुजद्वयम सखे सशेखरैर्मोखरीभिः कृतार्चनम समस्त सामंत किरीट वेदिका विटंक पिठोल्लुठिला पिठोल्लुठितारुणांगुली। क्या कहा जा रहा है? तो इसमें कहा जा रहा है ये नमामि नमामि। क्या नमामि? तो कह रहे हैं सशेखरई मौखरी भी कृतार्चनम समस्त सामंत किरीट दे किरीट वेदिका विटंक पिठोल्लुता अरुणांगुली भत्सो चरणाम्बुजम नमामि। अब इसमें क्या कहा जा रहा है? तो इसमें यहाँ पे जो किसकी पूजा की जा रही है, अब उसको देखिए तो कहा जा रहा है कि सशेखरई मोखरी भी, शेखरेन संहिता शेखरेन संहिता, शेखर से युक्त, से तस शेखर से युक्त, यानी शेखर से युक्त क्या है? शिरोभूषण, शिर में जो आभूषण है, शिर में क्या आभूषण होता है? मुकुट होता है, तो जो मुकुट से युक्त हैं। उसके बाद फिर क्या कहा जा रहा है आगे? मुकुट मुकुट से युक्त हैं मौखरी भी, यानी मौखरी भी क्षत्रिय भूप विशेष, यानी कि जो मौखरी वंश के एक राजा विशेष हुए थे, भूप एक विशेष हुए थे, ऐसे मौखरी वंश के राजाओं से पूजित। अब ऐसे राजा क्या थे? तो कह रहे शशेखरई, मुकुट से युक्त, सिर में जो मुकुट होता है, शिरो आभूषणम, यानी सिर के जो मुकुट है, ऐसे मुकुट युक्त। फिर क्या कहा जा रहा है? मौखरी भी, मौखरी नामक जो क्षत्रिय वंश है, ऐसे राजाओं के द्वारा पूजित, ऐसे राजाओं के द्वारा पूजित, कृतार्चनम पूजित। उसके बाद फिर क्या कहा जा रहा है आगे? तो आगे कह रहे हैं पुनः कि पूजित होने के पश्चात कृतार्चनम विहित पूजनम, यानी उनके द्वारा पूजित। समस्त सामंत इत्यादि, समस्त सामंत इत्यादि, यानी कि संपूर्ण मंडलेश्वर मुकुट परिष्कृत भूम्युन्नत प्रदेश स्थान धृत रक्तांगुली। अब वो स्वयं तो पूजा करते ही हैं, उसके अतिरिक्त भी कहा जा रहा है, संपूर्ण मंडलेश्वरों के मुकुट रूप वेदी के उन्नत प्रदेश पर घर्षण से लाल उंगलियों वाले भत्सु नामक गुरुजी, भत्सु नामक गुरुजी, भत्सु नामक गुरुजी के गुरुजी के फिर क्या कहा जा रहा है? भत्सु नामक गुरुजी के आगे कह रहे हैं कि भत्सो भत्सो भत्सु नामक गुरुजी के चरणाम्बुज द्वयम नमामि। जो उनके चरणाम्बुज हैं, जो दो चरण हैं, उन चरणों को, चरण कमल युग्म को मैं नमस्कार करता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, बाणभट्ट ने अपने गुरु की यहाँ पे चर्चा की है और गुरु की चर्चा करते हुए क्या कह रहे हैं कि नमामि, नमस्कार करता हूँ, नमन करता हूँ। किसको नमन करता हूँ? तो कह रहे हैं भत्सो चरणाम्बुज दयम, भत्सो चरणाम्बुज द्वयम, कि भत्सु नामक, भत्सु नामक जो गुरु हैं, उन गुरु के चरणों में मैं नमस्कार करता हूँ। अब बात आती है कि नमस्कार क्यों करता हूँ, उसकी बात भी कर रहे हैं। वैसे तो गुरु है, नमस्कार करने का कोई यहाँ पे प्रश्न पूछने का प्रयोजन नहीं कि गुरु को क्यों नमस्कार करते हैं, लेकिन अपने गुरु को महिमा बताते हुए आगे क्या कर रहे हैं कि सशेखरई मौखरी भी कृतार्चनम, मुकुट युक्त, मुकुटों से युक्त मौखरी वंश के क्षत्रिय राजाओं द्वारा जो पूजित हैं, उस समय बाणभट्ट के समय में हुए होंगे कोई ऐसे राजा और उनके गुरु भत्सु हुए होंगे, जो इनके भी गुरु रहे। उसके बाद फिर क्या करें, समस्त सामंत किरीट वेदिका, कि जितने भी सामंत होते थे, मंडलेश्वर होते थे, सामंत यानी आजकल की तरह कह सकते हैं कि कैबिनेट मिनिस्टर्स, वो सबके सब जो।